Hello everyone and welcome back to Physiology Lectures, जो हम पढ़ रहे हैं Guyton से। Action Potential वाला चैप्टर है, चैप्टर नंबर 5, जिसकी पिछली कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के वीडियो मैंने अपलोड कर दी हैं। ये उनके लिंक दोबारा देख रहा हूँ, ये वीडियो जरूर देख लें क्योंकि आप ये देखेंगे तो ये आगे का Action Potential समझ में आएगा। सो, आज जो हमें डिस्कस करना है resting membrane potential, we have already discussed in the previous video. आज का टॉपिक है Action Potential. अच्छा, अब ये जो वर्ड है ना Action Potential, इस पर कुछ ज़रा बेसिक चीज़ें समझ लेते हैं और उसके बाद फिर इसको line by line, paragraph by paragraph पढ़ने की कोशिश करते हैं। The basic concept ये है कि लास्ट वीडियोस में भी हमने बात की थी। आपको पहले तो ये पता होना चाहिए what is a resting membrane potential. देखो, अगर एक सेल है, ये कोई सा भी सेल है, मसल सेल हो सकता है, न्यूरॉन सेल हो सकता है। अगर मैं कहता हूँ कि इसका RestingMembranePotential है, the RestingMembranePotential से for example I say is minus seventy millivolts, तो इसका मतलब आपको लास्ट वीडियोस में बहुत डिटेल में समझाया था कि इस माइनस का मतलब ये है कि जो सेल का इंटीरियर है वो कौन सा चार्ज होगा, माइनस, और डिफरेंस कितना होगा, सेवेंटी मिलीवोल्ट्स का। सो ये minus seventy indicates, the word seventy is the numerical value which indicates the actual millivolt difference, और minus sign indicates the interior of the cell. ठीक है, तो ये बात हमने की थी। इसे हम नाम देते हैं RestingMembranePotential. अच्छा, RestingMembranePotential ऑब्वियसली नाम से जाहिर है कि when the cell is resting, अगर तो इस सेल के साथ कोई छेड़ाछाड़ी नहीं होती, यानी इसको कोई स्टिमुलस नहीं मिलता या कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती, तो ये ऐसे ही रहेगा, इसका RestingMembranePotential minus seventy ही पड़ा रहेगा। लेकिन आपकी बॉडी में ऐसा होता नहीं है। आपकी बॉडी में जाहिर है बहुत सारी वर्ड मैं यूज कर रहा हूँ, छेड़ाछाड़ी होती रहती है। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस हैं, फॉर एग्जांपल केमिकल इंपल्सेस हैं, फॉर एग्जांपल मैकेनिकल प्रेशर्स हैं, कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि ये जो सेल है ये डिस्टर्ब होता है। अच्छा, जब ये सेल डिस्टर्ब होगा, सो केमिकल टर्म्स में डिस्टर्बेंस का मतलब ये है कि कुछ channels, sodium channel, potassium channels, वो अपने रेस्टिंग सिस्टम से हटकर या ओपन होंगे या क्लोज होंगे, और उसकी वजह से ये सारे जो चार्जेस हैं इस पे चेंजेस आएंगे, और उन चार्जेस में चेंजेस को फिर हम जो नाम देते हैं Physiology के टर्म में, that is called the action potential. So action potential is the change of voltages within the cell across the cell membrane due to any stimulus. तो ये बेसिकली Action Potential है और ये आपके तमाम सेल्स में होता है। और इसकी जो पूरी फिलॉसफी है ना, वो इस तरह से है कि अगर मैं आपको ये से फॉर एग्जांपल स्केलेटल मसल की स्टोरी समझाऊं कि सपोज ये एक स्केलेटल मसल फाइबर है, ठीक है, और यहाँ से एक नर्व एंडिंग यहाँ आ रही है जो कि रिलीज करेगी एसिटाइल कोलिन। तो होगा ये कि एसिटाइल कोलिन जो है इस एरिया को डिस्टर्ब करेगी सेल मेम्ब्रेन के, और जब ये एरिया डिस्टर्ब होगा तो सोडियम आयन अंदर आएंगे, फिर पोटेशियम आयन बाहर जाएंगे। ये भी समझाता हूँ सारी चीज़, लेकिन सिंपल वर्ड्स में Action Potential जनरेट होगा। अब यहाँ जो Action Potential जनरेट होगा उससे होगा ये कि सेल के अंदर बहुत सारा कैल्शियम जो कि सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में स्टोर होता है वो रिलीज हो जाएगा, और जब सेल के अंदर ये बहुत सारा कैल्शियम रिलीज हो जाएगा तो आपकी जो मस्कुलर मशीनरी है जितने भी मसल्स हैं, एक्टिन, मायोसिन, ट्रोपोमायोसिन, उनमें एक्शन आएगा। They will start contraction and this is what we will see, contraction of skeletal muscle. So basically जो कॉन्ट्रैक्शन का पूरा फिनोमिना है वो लिंक्ड है इंक्रीज इंट्रासेलुलर कैल्शियम कॉन्सेंट्रेशन से, जो कि होती है because of an action potential, जो कि एसिटाइलकोलिन की वजह से। सो Action Potential आपकी बॉडी में जिस सेल में Action Potential जनरेट होता है उसका कोई ना कोई पर्पस है, कोई ना कोई काम करना। जैसे स्केलेटल मसल में Action Potential के रिजल्ट में क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द मसल। इसी तरह अगर कोई ग्लैंड है, say for example, so this for example is a gland, और इस ग्लैंड में यहाँ पे Action Potential जनरेट होता है तो इस ग्लैंड का आउटपुट रिजल्ट ये होगा कि यहाँ सिक्रीशन होगी। सो बेसिकली आपके सेल्स का जितना भी फंक्शन है, सेल का जो भी काम है, वो लिंक्ड है Action Potential के साथ, ठीक है। तो ये बात आपको समझनी चाहिए कि सेल हर वक्त रेस्टिंग फेज में नहीं रहते। रेस्टिंग फेज में रहेंगे तो काम कैसे करेंगे? ये बिल्कुल ऐसे है जैसे आप अगर हर वक्त सोते रहेंगे तो काम कैसे करेंगे। तो RestingMembranePotential में सारी जिंदगी सेल्स नहीं पड़े रहते। Okay, so that's the basic concept of this video कि आपके सेल्स का RestingMembranePotential डिफरेंट चीजों से डिस्टर्ब होता है, और जब वो डिस्टर्ब होगा तो RestingMembranePotential से क्या बनेगा, Action Potential. और इसका नाम Action Potential है ही इसीलिए क्योंकि अब जो भी सेल है वो अपना एक्शन करेगा, ठीक है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है कि RestingMembranePotential, disturbance, action potential, और Action Potential की वजह से उस सेल का एक्शन। अब ये डिपेंड करता है वो सेल क्या है। अगर वो मसल है तो वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, अगर वो ग्लैंड है तो उसमें से सिक्रीशंस रिलीज होंगी। So action potentials are basically important for survival, आपकी लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब जरा इसको पढ़ना शुरू करते हैं और फिर इसमें डीप डाइविंग करते हैं कि Action Potential जनरेट होते कैसे हैं। यहां पे न्यूरॉन की बात की है, नर्व सिग्नल्स की। So as an example nerve cell यहां पे डिस्कस होगा ज्यादातर। Nerve signals are transmitted by action potentials, which are rapid changes in the membrane potential that spread rapidly along the nerve fiber. So these are rapid changes in the membrane potential. इसका मतलब क्या हुआ कि जो RestingMembranePotential था, say for example minus seventy, वो rapidly change होगा, और जब वो change होगा तो उसे हम नाम देंगे action potential, ठीक है। So this is what an action potential की definition is. Now each action potential begins with a sudden change from the normal resting negative membrane potential to a positive potential and ends almost equally rapidly back to the negative potential. अब ये मजेदार एक साइकिल है, ये साइकिल आपको पता होना चाहिए कि जो RestingMembranePotential है वो कन्वर्ट होता है ActingMembranePotential या Action Potential में, और जो भी सेल का एक्शन होता है सेल अपना वो एक्शन कर लेता है, और उस एक्शन के बाद ये जो ActingMembranePotential जो कि चेंज हुआ था ये वापस रीस्टोर हो जाता है RestingMembranePotential में। सो ऐसा नहीं है कि आपके सेल में एक दफा जब चार्जेस डिस्टर्ब होंगे तो वो हमेशा के लिए डिस्टर्ब रहेंगे, they are restored back to the RestingMembranePotential, ठीक है। तो ये बात यहां पे लिखी हुई है कि it it reverts basically back to the RestingMembranePotential. Okay, अब फिगर्स देखना शुरू करते हैं, फिगर्स को समझना शुरू करते हैं, लेकिन अगेन फिगर को समझने से पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और देता हूं डायग्राम पे, ताकि आपको एक्टिंग Action Potential या ActingMembranePotential का जो कॉन्सेप्ट है वो जरा क्लियरली समझ में आ जाए। So suppose this is our cell, कोई सा भी सेल है ये। इस सेल का से for example I tell you कि जो एक्टिंग RestingMembranePotential है that is minus seventy millivolts. Okay, ये रेस्टिंग कंडीशन में है, लेकिन कुछ ऐसा हुआ इस सेल के साथ, अब वो कुछ क्या है, वो कुछ कुछ भी हो सकता है, वो कुछ एसिटाइल कोलिन हो सकता है यानी कि केमिकल, वो कुछ इलेक्ट्रिकल इंपल्स हो सकती है, वो जैसे कि हार्ट में होता है, हार्ट में there are sino atrial node जो कि इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जनरेट करता है। सो वो जो डिस्टर्बेंस है वो डिस्टर्बेंस क्या करेगी, वो डिस्टर्बेंस बेसिकली ये करेगी कि ये जो माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट्स है ये लेस नेगेटिव होना शुरू हो जाएगा। लेस नेगेटिव होने का बेसिक मतलब ये है कि uh, जब पॉजिटिव आयंस सेल्स के अंदर एंटर होंगे तो obviously interior of the cell will become more positive, ठीक है, और या आप उसको कह लें कि मोर पॉजिटिव होगा या कह लें कि लेस नेगेटिव होगा। और ये जो चेंजेस हैं ये लोकलाइज चेंजेस जब they change the RestingMembranePotential to about 10 to 15 millivolts, यानी कि अगर से for example interior of the cell becomes less negative to minus fifty five, initially कितना था ये RestingMembranePotential minus seventy, अब ये माइनस फिफ्टी फाइव हो गया, which means it is getting more positive. So this is called a threshold potential. अच्छा, जैसे ही ये वोल्टेज इतना डिफरेंस हो जाता है, यानी 10-15 का डिफरेंस आ जाता है RestingMembranePotential से, then the big game happens. And what is the big game? The big game is the sodium channel guys. ये सोडियम चैनल जो है वोल्टेज गेटेड हमारे सेल मेम्ब्रेन्स पर मौजूद होते हैं, और जब ये RestingMembranePotential चेंज होते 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 uh, 10-15 का डिफरेंस आता है, से फॉर एग्जांपल माइनस फिफ्टी फाइव पे पहुंचता है, तो सोडियम चैनल्स ओपन हो जाते हैं। अच्छा, अब जैसे ही सोडियम चैनल ओपन होंगे what will happen, ये आपको पता होना चाहिए। मुझे एक बात बताएं कि सेल के बाहर सोडियम की कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है? It's very very high. Cell के अंदर सोडियम की कॉन्सेंट्रेशन क्या होती है? Low. What what tells you कि ड्राइविंग फोर्स क्या होगी सोडियम के लिए यहां पे? Obviously big concentration difference. Cell के बाहर high level of sodium concentration, cell के अंदर लो। डिफ्यूजन के लॉज क्या कहते हैं? Sodium will diffuse big time inside the cell. अब जब सोडियम तेजी से सेल के अंदर जाएगा, सो सेल का जो इंटीरियर है it will become very very positive, यानी ये माइनस फिफ्टी फाइव से पहले जीरो पर पहुंचेगा और जीरो से actually it will become positive membrane potential. आप समझ रहे हैं बात को? मैं दोबारा इसको एक दफा रिपीट कर रहा हूं, this is high yield concept, और अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया तो बेसिकली पूरा आपको Action Potential और आगे के जितने भी मसल की कॉन्ट्रैक्शन, हार्ट की कॉन्ट्रैक्शन, ये समझ नहीं आने वाली, ठीक है। सो मैं दोबारा एक बात बता रहा हूं आपको कि suppose this is your cell, इस सेल का RestingMembranePotential कितना है? Minus seventy millivolts, and there is say for example acetylcholine या whatever there is a stimulus. Okay, उस स्टिमुलस की वजह से ये जो लोकलाइज एरिया है यहाँ पे पॉजिटिव आयंस अंदर एंटर होना शुरू होते हैं और आपका जो RestingMembranePotential है it it raises to a more positive value, say for example minus 55. और जैसे ही ये इस थ्रेशोल्ड वैल्यू पर पहुंचता है, what is the big game that happens? Sodium ions open, और सोडियम आयंस की ओपनिंग की वजह से there is a bash of sodium entering inside the cells. और जब ये सोडियम अंदर जाएगा तो ये जो minus 55 पे गया था potential, it will go to zero and then it will also go to positive. Now ये जो सारा फेज है कि जिसमें RestingMembranePotential minus seventy से पहले माइनस फिफ्टी फाइव, फिर जीरो, फिर पॉजिटिव गया, इस पूरे फेज को Physiology में हम नाम देते हैं Depolarization. क्या नाम दिया जाता है? Depolarization. सो ये वर्ड याद रखना है। Depolarization का मतलब है कि RestingMembranePotential negative value से चेंज होके हो जाता है जीरो एंड जीरो से positive value. So all this is called depolarization. ठीक है, और depolarization will always happen because of some sort of stimulus. जैसे यहां पे एसिटाइलकोलिन है या कोई नर्व एंडिंग और होगी, कोई और neurotransmitter. So there is an stimulus, that stimulus causes resting membrane potential to reach the threshold, और threshold पे पहुंच के सोडियम आयन के चैनल्स ओपन हो जाते हैं and this is all called depolarization. The cell inside become more and more positive. ठीक है, तो ये आपको सिनेरियो पता होना चाहिए। अच्छा, फिर जब ये काम पूरा हो जाता है, तो काम पूरा होने का मतलब ये है कि अगर मसल था उसकी कॉन्ट्रैक्शन हो गई, सब कुछ सही हो गया, then what happens is कि सोडियम की जो आयन है इनका काम हो गया ना, बेसिकली Action Potential बन गई, ये बंद हो जाते हैं, दे, they are closed, और अब एक और चैनल ओपन हो जाता है and that channel is the potassium channel. अच्छा मुझे बताओ पोटेशियम की कॉन्सेंट्रेशन कहां ज्यादा होती है? सेल के अंदर। पोटेशियम की कॉन्सेंट्रेशन सेल के बाहर क्या होती है? Relatively less compare to the inside. So diffusion के लॉस क्या कहते हैं कि जब पोटेशियम चैनल ओपन होगा तो पोटेशियम कहां मूव आउट करेगा? आउटसाइड the cell. और जब ये आउटसाइड the cell move करेगा तो सेल का इंटीरियर क्या होना शुरू हो जाएगा? नेगेटिव। और ये पोटेशियम उस वक्त तक बाहर निकलता रहेगा जब तक सेल दोबारा माइनस सेवेंटी पे नहीं आ जाता। यानी देखें ब्यूटी, देखें ब्यूटी ये है कि आपका जो पूरा सेल का सिस्टम है वो माइनस सेवेंटी से ऑब्वियसली माइनस फिफ्टी फाइव थ्रेशोल्ड की तरफ जाएगा, थ्रेशोल्ड से ये जाएगा जीरो की तरफ, जीरो से जाएगा प्लस की तरफ। ये पूरा फेज कहलाएगा Depolarization. और यहां पे कौन हेल्प कर रहे हैं, कौन से चैनल्स? Sodium channels. लेकिन जब एक्शन कंप्लीट हो जाएगा तो ये Membrane Potential पॉजिटिव से वापस कहां आ जाएगा? माइनस सेवेंटी पर। और यहां कौन से चैनल्स हेल्प करेंगे? Potassium channel. सो बेसिकली जो सोडियम चैनल की ओपनिंग है it helps in the process of depolarization, और जो पोटेशियम की ओपनिंग है it help in the process of repolarization, ठीक है, to achieve the resting membrane potential back of the cell. So ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। अब जरा पैराग्राफ पढ़ना स्टार्ट करते हैं, it's a lot of reading और समझने की कोशिश करते हैं। ओके, Let's see. Now, the upper panel in figure 5-6 shows the changes that occur at the membrane, uh, during the action potential with the transfer of positive charges to the interior. Let's see figure 5.6, 5, 6, 5, 6. This is figure 5, 6, okay? So let's have a look at this figure. This is, uh, time in milliseconds, this is millivolts, okay? So start में ये वाला जो point है जब membrane potential minus 70 है, this is what we call resting membrane potential, ठीक है ना? Resting membrane potential. अब अगर इस point पर if there is an stimulus, और वो stimulus मैं बार-बार कह रहा हूं, एसिटाइलकोलिन हो सकता है, कोई नर्व एंडिंग और हो सकती है, इलेक्ट्रिकल इंपल्स हो सकती है। So whatever the stimulus is, resting membrane potential disturb होगा और Membrane Potential पहले जीरो की तरफ जाएगा और जीरो से फिर पॉजिटिव हो जाएगा। देखें plus thirty five, so it becomes positive. All this is called depolarization. और ये किसकी वजह से हो रही होगी? Because of the opening of sodium channels. और जब ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, then the cell potential goes back again to the level of minus seventy, और इस प्रोसेस को हम नाम देते हैं Repolarization. और ये कौन से चैनल्स की ओपनिंग से होगा? Potassium channel. So sodium channels causes depolarization, opening of potassium channel causes repolarization. Okay, so that figure should be clear to you, अच्छे से आपको इंटरप्रेट करना आनी चाहिए, राइट right. आगे पढ़ते हैं जी, resting stage. The resting stage is the resting membrane potential before the action potential begins. Should be clear. The membrane is said to be polarized during this stage because there is a minus seventy millivolt, uh, voltage available. तो यहाँ पे जो membrane है वो obviously it has a polarity, क्योंकि 70 millivolt का difference है और negative inside है, ठीक है ना। तो ये polarity का word आपको पता होना चाहिए। There are two phases, depolarization and repolarization. हम समझ चुके हैं ये दोनों phases. Depolarization, uh, at this time the membrane suddenly becomes permeable to sodium. अच्छा, ये क्यों ऐसे ख्वाब तो नहीं आएगा इसको कि suddenly become permeable? कोई ना कोई इंसल्ट होगी, और वो इंसल्ट क्या होगी? The insult can be, uh, you know, a mechanical, uh, pressure, uh, या it can be a chemical pressure, और it can be an electrical pressure. Okay, so sodium ion की एंट्री होगी, allowing rapid diffusion of positively charged ion into the interior of the axon. The normal polarized state of minus 70 is immediately neutralized, and this is the process which is called depolarization. ये बात हम समझ चुके हैं। In large nerve fibers, the great this is not so. ये सारी बात वो है जो we have already discussed. Diagram पे यहाँ देखिए. So this is the sodium gate, this is the cell membrane, this is the sodium channel, voltage gated sodium channel. और ये resting condition में, this is the resting condition, minus 70 millivolt, this is closed. लेकिन जब ये एक्टिवेटेड होगा, एक्टिवेटेड कैसे होगा? Because of any stimulus, for example acetylcholine. I am repeating this again and again ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। जब ये ओपन होगा, so there will be a bash of sodium ion entered inside the cell and the membrane potential will be changing to a positive value, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं Depolarization.
When it reaches to the positive value, what happens is कि अब ये सोडियम चैनल क्लोज हो जाते हैं ताकि मजीद सोडियम सेल के अंदर ना आ सकें, और अब पिक्चर में आते हैं potassium channel. Potassium channels open, और जब पोटेशियम चैनल ओपन होगा तो पोटेशियम सेल से बाहर निकल जाएगा and it restores the potential from 35 positive to minus 70, which was the resting membrane potential. So resting membrane potential to action potential, मैं इसको क्लीन करके ये जरा समझाता हूं ताकि आपको ये सही से समझ में आ जाए बात। Okay, so resting membrane potential which is minus 70, sodium opening होगी, this is the action potential plus 35 तक गया। अब इस प्लस 35 से it goes back to minus 70 again because of this potassium. So ये वाला जो फेज होगा this is Depolarization, और ये वाला जो फेज होगा this is Repolarization. Okay, so ये Repolarization का कॉन्सेप्ट हो गया, ये सारा यहाँ पे लिखा हुआ है। So, uh, I can read it for you, but you can go through it on your own as well. It's the same concept that you will find here. Now voltage gated sodium and अब तक आपको इतना तो आइडिया हो गया है कि दो जो सबसे इंपॉर्टेंट चैनल्स जिनका हम जिक्र कर रहे हैं, बार बार जिक्र कर रहे हैं, वो हैं sodium channels and potassium channels. Sodium channels और potassium channels here are the voltage gated channels and they are very very important. अच्छा, ये अलग हैं, there was a sodium potassium pump, वो अलग था, that is not this channel that we are talking about. And there are potassium leak channels as well. जो पोटेशियम लीक चैनल्स हैं उनका काम RestingMembranePotential को, uh, मेंटेन रखना है, ये हम पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। और sodium potassium pump is also used to, uh, you know reestablish the gradient, ये भी हम थोड़ी देर में बात करेंगे। ये दोनों चैनल्स अलग हैं। हम जो इस वक्त, uh, पोटेशियम और सोडियम चैनल्स की बात कर रहे हैं, these are basically the voltage gated channels. Okay, so जो voltage gated sodium channel है, it will open up when there is a threshold reached, और वो threshold usually minus 55 है नर्व फाइबर्स के लिए। And the potassium voltage gated channels will open up when the membrane potential becomes plus 35. So plus 35 पे they become open. Okay, right. So activation of the sodium channel कैसे होता है? When the membrane potential becomes less negative than during the resting state, uh, rising from minus 70 towards 0, it finally reaches a voltage usually somewhere around minus 55 millivolts that causes a sudden conformational change in activation gate of the sodium, and the sodium permeability increases about 500 to 5000 fold. इसीलिए ये जो minus 55 वाला, uh, पोटेंशियल डिफरेंस है, इसको हम नाम देते हैं थ्रेशोल्ड। थ्रेशोल्ड पे रीच करेगा तो सोडियम चैनल ओपन होगा, सोडियम चैनल बैंग ऑन, सारे सोडियम चैनल्स ओपन और बहुत सारा सोडियम अंदर, ओके, और सेल हो जाएगा plus 35। Now the inactivation of sodium channel, the upper right panel. So after this plus 35 is achieved, sodium channel is closed and no more sodium entry is allowed. Okay, potassium channel open हो जाएंगे plus 35 पर, and because of potassium channel opening, what will happen? मैंने आपको बता दिया कि अगर potassium channel open होता है तो, uh, Diffusion के लॉज आपको पता होने चाहिए, वो हमने ऑलरेडी पढ़, पढ़ रखे हैं पहले कि suppose this is the nerve fibre और मैं यहाँ पोटेशियम चैनल ओपन कर देता हूँ तो अंदर सेल के पोटेशियम इज वेरी हाई, बाहर सेल के potassium is very low. So because of the diffusion principles potassium will go out. और जब पोटेशियम, पोटेशियम पे क्या चार्ज होता है? Positive. So when the potassium goes out, तो positive charges are going out, the cell will start becoming negative again. और ये स-, पूरा जो पोटेशियम का बाहर जाने का प्रोसेस है ये उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक सेल दोबारा माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट्स गेन नहीं कर लेता। Okay, so that's the story. So depolarization sodium and repolarization by potassium. Clamp method, this is not high yield, we are not going to discuss this, but the summary is important and this diagram is important as well. पहले पढ़ते हैं फिर डायग्राम दिखाता हूं। Now, Uh, this particular diagram summarizes the sequential events that occur during and shortly after the action potential. The bottom of the figure shows the changes in membrane conductance of sodium and potassium during the resting state. Before the action potential begins, the conductance of the potassium is 50 to 100 times as great as the... Now, uh, have a look at this panel. ये जो lower panel है, इसमें we are talking about this is the baseline, which is the resting membrane. अब दो स्टेजेस हैं जो आपको पता होने चाहिए। पहला स्टेज कहलाता है Depolarization, दूसरा स्टेज कहलाता है Repolarization. अब अगर मैं इस डायग्राम को सिंपल करूं आपके लिए और आपसे एक सवाल करूं, मुझे बताइए कि Depolarization के वक्त ये मेम्ब्रेन है, ठीक है, this is the cell और ये उसकी मेम्ब्रेन है। Depolarization के वक्त कौन से आयन के चैनल्स खुलते हैं? Yes you are right, sodium ions. अच्छा, सोडियम आयन के चूंकि चैनल्स खुल जाते हैं तो बाहर से बहुत सारा सोडियम अंदर ट्रैवल करता है। इसका मतलब यह है, इसको Physiology की टर्म्स में हम कहते हैं कि जो कंडक्टेंस ऑफ सोडियम है वो बढ़ गई है। कंडक्टेंस का मतलब यह है कि सोडियम की सेल मेम्ब्रेन से गुजरने की capability. So the conductance of sodium increases when sodium channels are open. तो कहने का पर्पस यह है कि Depolarization के फेज में कौन से आयन की कंडक्टेंस इंक्रीज होगी? सोडियम की। So let's, let's have a look at this diagram. So this is the resting stage and after few seconds यहां पे अगर हम कोई स्टिमुलस देते हैं, सो Depolarization का फेज आता है and you see, uh, Y axis पे कंडक्टेंस है, सो सोडियम की conductance is gone very very high, so that is the stage of depolarization. लेकिन उसके बाद सोडियम की conductance is going back to normal, लेकिन पोटेशियम की कंडक्टेंस अभी भी हाई है। सो पोटेशियम की जो कंडक्टेंस है वो Repolarization में it is very very high, sodium की जो कंडक्टेंस है वो Depolarization में it is very very high. So ये सिंपल चीज है, ग्राफिकल फॉर्म में यहाँ पे समझाई हुई है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। However at the onset of the action potential यानी Depolarization के वक्त the sodium changes Channels almost instantaneously become activated and allow a 5000 fold increase in the sodium conductance. Sodium की जो conductance है वो इतनी ऊपर तक आ जाती है, इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। इसमें there is nothing new for you. Now, uh, also, uh, this diagram, the middle portion and the so the, the ratio of sodium to potassium conductance, ये this is one thing which you should know कि अगर सोडियम की कंडक्टेंस और पोटेशियम की कंडक्टेंस का रेशियो लिया जाए तो ये ratio will be very high during depolarization, क्योंकि sodium will be very very fastly entering inside and the ratio will be very very low during repolarization. Okay, so ये uh, सारा यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है which you can read. Now that's an important heading, जो uh, important concept है। अभी तक Action Potential में हम दो आइंस का जिक्र कर रहे हैं, और वो दो आइंस कौन कौन से हैं? वो दो आइंस हैं सोडियम और पोटेशियम। लेकिन आपको ये बात पता होनी चाहिए कि there are two other players as well, at least two other players और भी हैं, लेकिन ये दो ज़रा ज़्यादा कॉमन है। वो है कैल्शियम आयन, और दूसरा सेल के अंदर और बहुत सारे नेगेटिवली चार्ज आइंस होते हैं, जैसे कि प्रोटीन्स हैं या इस तरह की चीज़ें। So they also play an important role, ठीक है। तो इसको पढ़ते हैं। Thus far we have considered only roles of sodium and potassium in generation of action potential. At least two other type of ions must be considered. These are the negative ions which are inside the cell and calcium ions. Now, ये जो negative ions हैं which are inside the cell uh, are many, there are many negative charges which cannot go through the membrane, और चूंकि वो सेल के अंदर रहते हैं तो they contribute towards the negative potential. So you should at least for examination purpose know, आपसे एग्जामिनर पूछ सकते हैं कि कौन कौन से आयंस हैं which play important role during action potential. तो ऑब्वियसली सोडियम और potassium are the most important ions, लेकिन इन नेगेटिव आइंस का भी जिक्र आपको आ, आपको पता होना चाहिए कि these organic, there are many many organic phosphates for example, there are protein bound stuffs which are all negative charge and they play, they may play a role in action potential. ये तो हुई बात नेगेटिव आइंस की। अब more important is the calcium ion. देखो बॉस, कुछ आपके बॉडी के सेल्स ऐसे हैं जिसमें सोडियम चैनल से ज्यादा कैल्शियम चैनल्स होते हैं। फॉर एग्जांपल आपके हार्ट के जो सेल्स हैं, कार्डियोमायोसाइट्स, उनमें कैल्शियम का एक इंपॉर्टेंट रोल है Action Potential में। कई सारे स्मूथ मसल्स ऐसे होते हैं जिसमें सोडियम चैनल ना होने के बराबर होते हैं, ज़्यादातर कैल्शियम। अच्छा, ये फिर सेम स्टोरी है, स्टोरी वही है कि अगर ये सेल है, इस सेल में सपोज यहाँ पे कोई स्टिमुलेशन होती है एसिटाइल कोलिन या इलेक्ट्रिकल इंपल्स, अब यहाँ सोडियम चैनल खुलते हैं, अभी तक जितनी हमने बात की थी, लेकिन सपोज सोडियम चैनल नहीं है तो कौन से चैनल खुलेंगे? कैल्शियम चैनल्स। और जो कैल्शियम चैनल्स हैं उसका भी स्टोरी वही रहेगी कि there Is very high concentration of calcium outside the cell and low concentration inside the cell. इसीलिए जो नॉर्मल diffusion के लॉज हैं उसके हिसाब से calcium will flux inside. Okay, जैसे सोडियम आ रहा था वैसे ही कैल्शियम आएगा, सेम स्टोरी है। फर्क यह है कि जो कैल्शियम चैनल्स हैं, these calcium channels they are relatively slow to open. ये सोडियम की तरह फास्ट चैनल्स नहीं है। सो कैल्शियम के जो वोल्टेज गेटेड चैनल्स हैं they are slow, इसीलिए इनका जो Action Potential है वो स्लो होता है। जैसे कार्डियक Physiology में हम पढ़ेंगे या स्मूथ मसल Physiology में पढ़ेंगे, they are very slow ताकि मसल स्लोली कॉन्ट्रैक्ट करें। Okay, so they are not fast as sodium, they are slow channels. Okay, so calcium membrane के जो चैनल्स हैं they are important in some parts of your body. The membranes of almost all cells of the body have calcium pump similar to the sodium pump, and calcium serves along with or instead of sodium in some cells to cause the action potential. जैसे मैंने आपको बताया, आपके जो काफ़ी सारे स्मूथ मसल सेल्स हैं या कार्डियक सेल्स हैं उनमें कैल्शियम Action Potential जनरेट करता है, सोडियम नहीं करता। ठीक है। अच्छा, in addition there are voltage gated calcium channels. ये सारी वही स्टोरी जो मैंने भी आपको पूरी समझाई है। A major function of the voltage gated channel is to contribute depolarization phase. जैसे सोडियम Depolarization करता है ऐसे कैल्शियम Depolarization करता है। Okay, but these are slow channels, slow to open, slow to close. Sodium channels जो हैं they are fast channels. Calcium channels are numerous in your cardiac muscle, ये बात मैं आपको बता चुका हूं, and in your smooth muscles. In fact, in some types of smooth muscles, the fast sodium channels are hardly present, यानी सोडियम चैनल होते ही नहीं है। ज्यादातर दारोमदार वहां पे स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन का किस पे डिपेंड करता है? कैल्शियम चैनल्स पे, राइट। अच्छा, एक ये हेडिंग बड़ी इंपॉर्टेंट सी है। कैल्शियम चैनल का एक और बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। देखें, सपोज ये कोई सेल है और यहां पे ये है सोडियम चैनल। इस सोडियम चैनल को लगाम लगाए रखता है कैल्शियम आयन। कैल्शियम आयन इसके चैनल से एक्चुअली बाइंड करता है और इसको रोकता है बार बार डीपोलराइज होने से। यानी देखें, डीपोलराइज भी अगर कोई चीज़ बार बार डीपोलराइज होगी, यानी बार बार सोडियम चैनल ओपन होगा, बार बार बहुत सारा सोडियम सेल के अंदर आएगा, तो क्या होगा? अगर ये मसल है तो बार बार कॉन्ट्रैक्शन होगा। अब ऐसा भी नहीं है ना कि हमें जब मसल कॉन्ट्रैक्ट करने हो तभी मसल कॉन्ट्रैक्ट करने चाहिए। ये ना हो कि मसल कॉन्ट्रैक्ट करने हैं नहीं और बिला वजह फजूल में कॉन्ट्रैक्शन हो रही है। क्यों? क्योंकि जी सोडियम आ रहा है बार बार, तो इसको रोकना है, इसको रोकथाम, इसको लगाम लगानी है। वो लगाम कौन लगाता है? Calcium ion. अब there are conditions in the body जब कैल्शियम की कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाती है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में, तो अगर कैल्शियम नहीं है तो ये लगाम नहीं होगी, ये लगाम नहीं होगी तो थोड़ा सा भी सोडियम अंदर आएगा, थ्रेशोल्ड पोटेंशियल पहुंचेगा भी नहीं जो कि माइनस फिफ्टी फाइव था, उससे पहले ही मसल कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाएगा। इस फिनोमिना को हम नाम देते हैं टेटनी। बात ले दे के सारी ये है कि कैल्शियम आयन की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो इंपॉर्टेंट है मसल्स को स्टेबल रखने में।
अगर कैल्शियम आयन की कॉन्सेंट्रेशन कम हो गई है, there is deficit of calcium, then there will be a little sodium entry and the muscle will start having localized short contractions, which is what we call tetany. Okay, it can be sometimes lethal because tetany contraction of the respiratory muscles. अगर respiratory muscle फजूल में diaphragm वगैरह बार बार unnecessarily contract करेंगे, that can be lethal. Okay, इसीलिए calcium की concentration is an important concentration to maintain the you know control on the sodium channel. So this is what is all written in this particular heading. Right, अब ये जो हेडिंग है initiation of action potential, it talks about thus far we have explained the changing sodium and potassium permeability. Sodium permeability increase होती है Depolarization, पोटेशियम परमिएबिलिटी इंक्रीज होती है Repolarization. Okay, but we have not explained what initiates the kind of, मैंने तो एक्सप्लेन कर दिया है। Action Potential इनिशिएट करती हैं बॉस तीन चीजें। नंबर वन, कोई मैकेनिकल प्रेशर, यानी स्किन को आप पिंच करें तो आपको पेन फील होगा because skin pinching की वजह से Depolarization हुई। Number two, anything which is chemical, for example neurotransmitters. And number three, anything which is electrical, for example heart, जिसमें आपका साइनोएट्रियल नोड है और वो कार्डियक इंपल्सेस जनरेट करता है। सो ये तीन चीजें जो कि आपका Depolarization इनिशिएट करती हैं और सेल में पॉजिटिव आयंस की एंट्री को स्टार्ट करती हैं। क्योंकि बात यह है कि as long as the membrane of the nerve fibers remain undisturbed, no action potential will happen. सीधी सी बात है, अगर ये सेल पड़ा हुआ है और इसका माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट इसका RestingMembranePotential है और इन तीनों में से कोई भी इनिशिएटिंग स्टिमुलस नहीं है तो ये सेल बॉस ऐसे ही पड़ा रहेगा। लेकिन अगर इन तीनों में से कोई भी स्टिमुलस आएगा तो इस स्टिमुलस की वजह से the channels will begin to open. कौन से चैनल? Sodium channels. वो सोडियम चैनल सोडियम आयन को अंदर लेंगे और जब अंदर लेंगे तो अब ये Membrane Potential चेंज होगा, it will become less negative. और जैसे ही ये माइनस फिफ्टी फाइव पे पहुंचेगा, बहुत तेजी से बहुत सारे सोडियम आयन चैनल्स खुल जाएंगे और बहुत सारा सोडियम अंदर आएगा। It will go to zero and from zero it may go to plus thirty five. So minus से जीरो, जीरो से प्लस थर्टी फाइव, ये सारा कब हो रहा है? जब कोई स्टिमुलस है। स्टिमुलस इन तीनों में से कोई एक होगा, ठीक है, राइट right. um, तो ये सारी बात यहाँ पे उन्होंने लिखी है कि फिर वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल खुल जाएंगे फ्रैक्शंस ऑफ मिली सेकेंड्स में, rising membrane potential causes closure of the sodium. जैसे ही Depolarization कंप्लीट होगा then this sodium channels they will start closing. और कौन से चैनल खुलना शुरू हो जाएंगे? Potassium channel. Potassium channels will start opening. Okay, now initiation of the action potential occurs only after threshold is reached. मैंने आपको ये बात समझा दी है कि माइनस सेवेंटी से थ्रेशोल्ड जब प्लस uh, होते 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 माइनस फिफ्टी फाइव तक पहुंचेगा, this is what is what we call the threshold potential. और थ्रेशोल्ड पोटेंशियल जैसे ही आएगा, बैंग ऑन सारे सोडियम आयन चैनल्स खुलने लग जाएंगे। Okay, so that's very simple. हम स्टार्ट में इस पर काफी टाइम लगा चुके हैं समझने में, तो अब ये पैराग्राफ आपको ईजिली समझ आने चाहिए। Now propagation of the action potential. अच्छा, प्रोपगेशन का मतलब ये है भाई कि डायग्राम देखते हैं किधर है डायग्राम, उसमें ही सारा समझ में आ जाएगा आपको।
This diagram, okay. So ये देखें कंडीशन क्या है, सेल के अंदर माइनस है, सेल के बाहर प्लस है। So this is the RestingMembranePotential. RestingMembranePotential में यहाँ पे कोई इंसल्ट हुई, इंसल्ट कह लो या स्टिमुलस कह लो, जिसकी वजह से पॉजिटिव आयन देखो अंदर आना शुरू हुआ। पॉजिटिव आयन आ गया ना अंदर, यहाँ पे पहले नेगेटिव था, so this is now positive, positive ion अंदर आया है, और जब पॉजिटिव आयन अंदर आएगा सो ज्यादा फिर further more positive ion are coming in, because यहाँ पे कोई ना कोई स्टिमुलस है, एसिटाइलकोलिन है या मैकेनिकल प्रेशर है, और जैसे जैसे ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव आयन्स अंदर आएंगे so there will come a point जब थ्रेशोल्ड रीच होगा। यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूं कि यहाँ पे माइनस सेवेंटी था वोल्टेज या मिली वोल्ट्स डिफरेंस, और यहाँ पहुंचते पहुंचते it becomes minus fifty five, which means it is becoming more positive या लेस नेगेटिव। ओके, जैसे ही थ्रेशोल्ड आएगा तेजी से सारे सोडियम आयन चैनल्स खुल गए और बहुत सारा पॉजिटिव आयन अंदर आ गया। This is called propagation of Action Potential. यानी Action Potential शुरू हुआ था इस एक पॉइंट पर, जहां पर जिस एक पॉइंट पर स्टार्ट हुए थे पॉजिटिव आयंस अंदर आना, लेकिन आप देखें ये इस डायरेक्शन में भी फैल रहा है और इस डायरेक्शन में भी फैल रहा है, और देखते ही देखते पूरा जो सेल है उसमें इंटीरियर जो है it will become positive. Okay, so this is called propagation. Propagation का मतलब ये है, it simply means कि action potential begins on one particular point, जैसे इस डायग्राम में यहां पर, and then it moves on in both the directions, in all the directions basically. अगर ये यहां सेंटर में स्टार्ट हुआ है तो दोनों तरफ फैल जाएगा। So this is what we call propagation, propagation of action potential. Now, uh, this is what is all explained here. So, for example, shows the nerve fiber that has been excited in the mid portion, which suddenly develops increased permeability to sodium. The arrow shows the local circuit, or period, uh, it spreads in both the directions along the core of the axon. So, ये डायग्राम आपने याद रखनी है, और जो जिसे all or nothing principle का मतलब ये है, once an action potential has been elicited at any point on the membrane of a normal fiber, the depolarization process travel over the entire membrane if the conditions are right. But if the conditions are not right, uh, it just does not travel. This is called all or none principle. क्या मतलब हुआ इसका? देखें, मतलब ये हुआ कि अगर से फॉर एग्जांपल ये पूरा एक मेम्ब्रेन है और ये सारा उसका सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर हम यहाँ पे देख रहे हैं जो कि इंटीरियरली नेगेटिव है और एक्सटीरियरली पॉजिटिव है। सो अगर यहाँ पे there is initiation of the action potential, तो या तो ये पूरी मेम्ब्रेन में डिस्ट्रीब्यूट होगा या फिर डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा। यानी अगर ये स्टिमुलस इतना स्ट्रांग नहीं है कि थ्रेशोल्ड रीच हो सके, सो ये Action Potential प्रोपगेट ही नहीं करेगा। यानी ऐसे नहीं होता कि Action Potential शुरू हुआ, थोड़ा आगे तक गया, बाकी मेम्ब्रेन पे नहीं गया, नहीं, ऐसा नहीं होता। पूरे का पूरा सेल डीपोलराइज होगा या पूरे का पूरा सेल डीपोलराइज नहीं होगा। Okay, so that's the basic philosophy.
अच्छा जी, अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट हेडिंग है, रीस्टैब्लिशिंग ऑफ sodium potassium gradient. जरा यार इस पर टाइम लगाते हैं, इस बात को समझते हैं। देखो ये सपोज uh, एक सेल है जिसमें obviously there was a RestingMembranePotential जो कि थ्रेशोल्ड को रीच किया, थ्रेशोल्ड से जीरो पे गया, जीरो से थर्टी फाइव पे गया। इसका मतलब क्या हुआ कि बहुत सारा सोडियम अंदर आ गया, ऐसे ही है ना, सोडियम अंदर आता है उसी को Depolarization बोलते हैं। और Repolarization के दौरान क्या हुआ, बहुत सारा पोटेशियम बाहर चला गया है, पोटेशियम बाहर जाता है उसी को Repolarization बोलते हैं। तो हुआ ये कि सेल के अंदर बहुत सारा सोडियम आ गया है और सेल के बाहर बहुत सारा पोटेशियम चला गया है। तो जो सोडियम और पोटेशियम के डिफरेंसेस थे सेल के अंदर और सेल के बाहर, वो ऑब्वियसली चेंज हो गए, उनमें एक डिफरेंस आ गया। तो उसको बैलेंस करना दोबारा, उसको बैलेंस करने के लिए आपके पास एक मैजिकल चीज मौजूद है। उस मैजिकल चीज का नाम क्या है? That magical thing is called sodium potassium pump. ये सोडियम पोटेशियम पंप क्या करता है? ये देखता है कि जब बहुत सारा सोडियम अंदर आ गया है Depolarization के दौरान, तो इस सोडियम को वो बाहर निकाल के फेंक देता है। You remember it takes out three sodium और it takes in two potassium. तो दो पोटेशियम को अंदर लेता है, तीन पोटेशियम, तीन सोडियम को बाहर फेंक देता है। और ऐसा जरूरी है क्योंकि फिर एक बार पूरे Action Potential के दौरान हुआ क्या था मुझे बताइए। Action Potential के दरमियान कौन सा आयन है जो बहुत सारा अंदर आ गया था? वो आयन था सोडियम। और ये सोडियम चूंकि बहुत सारा अंदर जमा हो गया है, अब वक्त आ गया है इसको बाहर निकालने का, तो इसको बाहर निकाल देते हैं। तीन सोडियम बाहर निकाल देता है। और कौन सा आयन था जो बहुत सारा बाहर चला गया था? वो था पोटेशियम। अब वक्त आ गया है इसको वापस अंदर लेने का, तो वो भी sodium potassium pump. So sodium potassium pump जो है वो आयोनिक कॉन्सेंट्रेशंस को रीस्टोर करता है। तो ये इस पूरे पैराग्राफ की जिस्ट है। Transmission of each election action potential along the nerve fiber slightly reduces the concentration differences of sodium and potassium. जाहिर है सोडियम अंदर आ गया बहुत सारा, पोटेशियम बाहर चला गया है, तो ये दोबारा रीस्टोर करने के लिए ये मैजिकल पंप काम करता है जिसका नाम है सोडियम पोटेशियम पंप। ठीक है, so sodium ions that have diffused to the interior of the cell during the action potential and potassium ion that have diffused out of the cell um, are returned to their original state by this sodium potassium pump, because you know that तीन सोडियम बाहर फेंकेगा, दो पोटेशियम अंदर लाएगा, तो जो डिफरेंसेस पैदा हुए थे Action Potential के दौरान वो रीस्टोर हो जाएंगे। ठीक है जी, तो ये बात आपको यहां समझ में आ गई। अब ये कॉन्सेप्ट प्लेट्यू का क्या है जी? प्लेट्यू का मतलब ये है कि in some cases the excited membrane does not repolarize immediately after depolarization. यानी देखें कुछ सेल्स में तो ऐसे होता है कि let me create some space here for you, ताकि मैं uh, ये Physiology की जो बुक है ना इसमें एम्प्टी स्पेस बहुत कम होती है, uh, इतना सारा टेक्स्ट होता है। तो यूजुअली ये होता है कि there is a Depolarization जो कि अप स्पाइक और फिर फौरन there is a Repolarization which is a, so ये जो ऊपर जा रही है this is Depolarization और जो स्पाइक नीचे आ रही है this is रिपोल। अब आपको इसकी पूरी डायनामिक्स पता है कि depolarization is because of opening of the sodium channels and repolarization is because of the opening of potassium channels. बाज़ सेल्स में ऐसे होता है, देखें there is a depolarization and then there is this straight line which is called a plateau and then there is a repolarization. तो ये मामला ऊपर गया Depolarization का और Depolarization सस्टेन्ड है और उसके बाद Repolarization हो रही है। ये इसलिए होता है, उन मसल्स में होता है जहां पे स्लो चैनल्स काम कर रहे हैं। अच्छा, स्लो चैनल कौन से होते हैं? Slow channels are the calcium channels. तो जब कैल्शियम चैनल खुलते हैं तो वो स्लोली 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 खुले होते हैं और आराम आराम से आराम आराम से क्लोज हो रहे होते हैं। So that causes a plateau formation. So in some cells there is no repolarization immediately after depolarization, there is some time. So ये देखें, ये Depolarization हुआ, उसके बाद ये प्लेटू है। So this spike, there is a spike, there is a peak and then there is a plateau, there is a spike and then there is a plateau. Okay, such a plateau is shown here and it is very common in um, uh, obviously cardiac muscles. ठीक है, हार्ट मसल में ये प्लेटू बहुत इंपॉर्टेंट है। जब कार्डियक Physiology पढ़ाऊंगा तो ये बात करेंगे। तो जो स्पाइक बन रही है that is because of the fast channel, और फिर जो प्लेटू बन रहा है that is because of the calcium channels which are the slow channels. ठीक है, तो ये प्लेटू का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से आना चाहिए। Right, so this heading talks about rhythmicity of uh, some excitable tissue. There are some tissues in your body uh, जिसमें rhythmic contraction automatically होती रहती है खुद से, सेल्फ फायरिंग या सेल्फ रेगुलेटेड एक्शन पोटेंशियल्स। क्या मतलब हुआ इसका? देखें, uh, अभी तक हम बात कर रहे थे कि एक से फॉर एग्जांपल सेल है, उस सेल का अपना कोई ना कोई RestingMembranePotential है और ये RestingMembranePotential डिस्टर्ब होगा जब कोई स्टिमुलस आएगा। वो स्टिमुलस क्या करेगा? सोडियम चैनल्स को ओपन करेगा ताकि सोडियम अंदर आ जाए और थ्रेशोल्ड पोटेंशियल रीच हो और Action Potential स्टार्ट हो। अब इमेजिन करें एक ऐसा सिनेरियो कि एक सेल है, there is a cell जिसके जो सोडियम चैनल्स हैं वो RestingMembranePotential पर भी कंप्लीटली क्लोज नहीं है। कंप्लीटली क्लोज इसलिए नहीं है क्योंकि वो सेल जो है वो इनफ नेगेटिव नहीं है। से फॉर एग्जांपल उसका RestingMembranePotential माइनस सेवेंटी नहीं है, माइनस नाइन्टी नहीं है, क्योंकि माइनस सेवेंटी माइनस नाइन्टी ये इतने नेगेटिव पोटेंशियल हैं कि जिस पर सोडियम चैनल कंप्लीटली क्लोज होता है। लेकिन सपोज मैं आपसे कहता हूं कि there is a cell जिसका RestingMembranePotential अराउंड माइनस सिक्सटी है फॉर एग्जाम्पल, या माइनस सेवेंटी से कम है, सो माइनस सिक्सटी पर सोडियम चैनल जो है वो कंप्लीटली क्लोज नहीं होते, जिसका मतलब ये है कि थोड़ा बहुत सोडियम अंदर आता रहता है। ये थोड़ा बहुत सोडियम अंदर आता रहता है का मतलब ये है कि ये जो सेल्स हैं ये इनमें हर वक्त Action Potential बनता रहेगा। So this is why we are calling these as rhythmic या self action potential making cells. अच्छा, ये ज़रूरी है, कुछ सेल्स आपके बॉडी के हैं जिनमें ये कैरेक्टर होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपकी हार्ट, हार्ट एक कंटिन्यूअसली बीटिंग ऑर्गन है, there is a rhythmical beat in the heart, इसीलिए हार्ट में ये ये सिनेरियो इंपॉर्टेंट है कि उसका RestingMembranePotential ऐसा रखा गया है कि उसके सोडियम और कैल्शियम चैनल्स कंप्लीटली क्लोज नहीं होते हैं, और चूंकि कंप्लीटली क्लोज नहीं होते तो थोड़ा बहुत सोडियम सेल के अंदर आता रहता है। ओके, अच्छा, अब आप ये सवाल करेंगे कि चूंकि सोडियम अंदर आता ही रहता है तो मतलब ये तो एक टेटनी की सिचुएशन हो जानी चाहिए।
टेटनी का मतलब ये है कि आपका हार्ट बिल्कुल कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में, और जैसे ऊपर हमने मसल्स में पढ़ा था कि अगर बार बार सोडियम अंदर आएगा तो लोकल कॉन्ट्रैक्शंस होंगी, अ कंडीशन कॉल्ड टेटनी, वो नहीं होता। उसका रीज़न ये है क्योंकि हार्ट में सिस्टम ऐसे रखा है नेचर ने कि जब एक Action Potential जनरेट होता है, जब वो डीपोलराइज होता है तो पोटेशियम चैनल जो है थोड़ी और देर तक खुले रहते हैं, सेल Repolarization के वक्त हाइपर पोलराइजेशन में चला जाता है। Now this hyper polarization is kind of a gap, यहाँ पे आपके हार्ट सेल थोड़ा सा पॉज लेते हैं, सांस लेते हैं, तो इस टाइम के दौरान फर्दर पोटेशियम अंदर आ भी रहा हो तो Action Potential जनरेट नहीं होता। सो, कहने का मकसद ये है कि there is a little gap between the action potentials, that is because of the hyper pol. Important point ये एग्जाम में अक्सर पूछते हैं कि हाइपर पोलराइजेशन कार्डियक मसल्स में क्यों जरूरी है। हाइपर पोलराइजेशन कार्डियक मसल्स में इसलिए जरूरी है ताकि दो Action Potential के दरमियान थोड़ा सा एक गैप बने, और वो गैप इसलिए जरूरी है कि टेटनी ना हो। एनीवेज, दोबारा आते हैं कि कौन से ऐसे सेल्स हैं आपके बॉडी के या ऑर्गन्स हैं जहां पे ये सेल्फ एक्साइटेशन इंपॉर्टेंट है। हार्ट एक चीज हो गई, दूसरा इंटेस्टाइन। आपकी जो इंटेस्टाइन है उसमें रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन होती है पेरिस्टालसिस के लिए, ताकि जो डाइजेस्टेड फूड है या जो भी वेस्टेज है वो आगे की तरफ बढ़े। सो वो पेरिस्टालसिस कंटिन्यूअस बेसिस पे होती है। इसी तरह जो neuronal event such as rhythmic control of breathing, this is, तो ये वो कुछ एग्जांपल्स हैं जिसमें आपकी body automatic action potential generate करती है without you giving an stimulus. So motor control नहीं है, this is autonomic control, ठीक है। Now in addition almost all the other excitable tissues, बहरहाल ये बात इतनी इंपॉर्टेंट नहीं, let us read this paragraph. Actually पढ़ा तो मैंने आपको ऑलरेडी दिया, बट वर्ड बाय वर्ड पढ़ भी लेते हैं। For spontaneous rhythmicity to occur, the membrane even its natural state must be permeable to sodium. Sodium को परमिएबल नहीं होगी अगर कोई मेम्ब्रेन तो Action Potential स्टार्ट हो ही नहीं सकता, ठीक है, ये बात आपको पता है। Now, that particular figure shows that the resting membrane potential in the rhythmical control center of the heart is only minus 60 to minus 70, which is not enough negative voltage to keep the sodium and calcium. यानी हार्ट में सोडियम और कैल्शियम चैनल हर वक्त थोड़े खुले रहते हैं, तो थोड़ा बहुत सोडियम कंटिन्यूअसली फ्लोज इनवर्ड, ठीक है। This activity increases the membrane voltage in the positive direction, जिसकी वजह से Action Potential जनरेट होता रहता है। At the end of the action potential the membrane repolarizes, जैसे बाकी सेल्स में होता है, Depolarization के बाद repolarization. After another delay of a millisecond और सेकंड्स, स्पॉन्टेनियसली एक्साइटेबिलिटी दोबारा Depolarization स्टार्ट हो जाती है आफ्टर सम डिले। ये डिले क्यों जरूरी है भाई? टेटनी से बचाने के लिए। ये डिले किस वजह से होता है? दैट इज because of, यहां पे एक अच्छा सवाल दिया है, why does the membrane of the heart control center not depolarize immediately after it has become repolarized? Why there is a delay of a second or millisecond? Why there is a delay in the next action potential? The answer is because of the potassium conductance. In cardiac tissue, potassium conductance ज़्यादा होती है even after repolarization. Therefore, the cell enters into a state of hyperpolarization. See, the nature has design your body so beautifully कि हार्ट सेल्स चूंकि हर वक्त कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं तो उनको टेटनी से बचाने के लिए, डैमेज से बचाने के लिए ये फिनोमिना रखा है हाइपर पोलराइजेशन का, ताकि एक गैप के साथ Depolarization. ओके, सो ये हाइपर पोलराइजेशन की स्टोरी पता होनी चाहिए। फिर एक हेडिंग यहाँ पे दी हुई है Action Potential में, special character of nerve trunks. ये जब नर्वस Physiology पढ़ेंगे तब ये बात दोबारा आएगी, अभी मैं क्विकली आपको ये डायग्राम पे समझा देता हूँ। So that is a diagram which explains some special feature about the neuron. अच्छा, न्यूरॉन्स की कहानी ये है कि देखो न्यूरॉन बहुत लंबे लंबे होते हैं बॉडी में ना, इतनी लंबी लंबी इनकी लेंथ होती है, तो अगर Depolarization यहाँ स्टार्ट होगी से फॉर एग्जांपल इस पॉइंट पे, तो वो पूरा मेम्ब्रेन से ट्रेवल होता है, बहुत टाइम लगेगा और बहुत सारे आयन चाहिए होंगे, बहुत सारा सोडियम आयन चाहिए होगा इतनी लंबी मेम्ब्रेन में अंदर जाने के लिए। यहाँ भी चैनल होगा, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, तो ये सारे चैनल्स में से सोडियम अंदर जाएगा, बहुत सारा सोडियम वेस्ट होगा यार। इसी तरह अंदर से बहुत सारा पोटेशियम बाहर आएगा, बहुत सारा पोटेशियम वेस्ट होगा। तो नेचर ने एक सिस्टम रखा है, सिस्टम ये रखा है कि ये जो आपके न्यूरॉन्स होते हैं, नर्व फाइबर्स, उसमें एक्सॉन जो है उसके इर्द गिर्द ये माइलिन शीथ होती है और ये माइलिन शीथ पूरा इसको कवर करती है, except the points which are called, these points which are called node of Ranvier. These points जहां पे एक्चुअली ये सारे चैनल्स मौजूद हैं। कहने का मकसद ये है कि जो Action Potential जनरेट होता है वो नोड ऑफ रेनवीर पे जनरेट होता है, तो सोडियम नोड ऑफ रेनवीर से अंदर जाता है। ये देखें यहाँ पे सोडियम नोड ऑफ रेनवीर से अंदर आया। अब यहाँ सारे ये सोडियम चैनल्स मौजूद नहीं है, आप देखें, और होने भी नहीं चाहिए वरना बहुत सारा सोडियम वेस्ट होगा, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा because ये बहुत लंबा फाइबर होता है। सो नोड ऑफ रणवीर पे Action Potential जनरेट होता है और फिर सराउंडिंग जो लिक्विड होगा उसमें से ये Action Potential जंप करता है दूसरे नोड ऑफ रणवीर पे, ताकि यहाँ सोडियम एंटर हो सके। एक्सॉन के अंदर भी ट्रेवल करती है ये चीज़, obviously depolarization moves within the axon as well, but इसकी जंपिंग एटीट्यूड होता है, यानी नोड ऑफ, सिंपल यार करके बताता हूं, न्यूरॉन्स में जो सोडियम आइंस ओपन होते हैं वो सिर्फ नोड ऑफ रेनवीर पे होते हैं। इसे हम कहते हैं saltatory conduction, jumping conduction from node to node. इससे टाइम बचता है इलेक्ट्रिकल इंपल्स पास होने का, इससे एनर्जी बचती है, इससे आइंस बचते हैं, और इतने लंबे लंबे फाइबर्स हैं। अदरवाइज अगर ये नोड ऑफ रणवीर का मैकेनिज्म नहीं होता तो सिंपल न्यूरॉन में से गुजरते गुजरते ना ज़िंदगी लग जाती, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता। तो ये एक स्पेशल फीचर है जो नर्व्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। आ, ये जब नर्वस Physiology पढ़ेंगे तब दोबारा ये कॉन्सेप्ट आएगा। वेलोसिटी ऑफ कंडक्शन, किस तेज़ी से नर्व फाइबर में Depolarization पास ऑन होती है। जो छोटे अनमाइलिनेटेड फाइबर है उनमें तो स्मॉल हल्की फुल्की सी वेलोसिटी है, लेकिन जो बड़े हैं ना nerve fibres, large myelinated fibers, उनमें से 100 metre per second, more than the length of a football field in one second. यानी किक यहां से मारी, पूरा फुटबॉल फील्ड क्रॉस हो गई। किस स्पीड से बॉल जा रही होगी सोचो, इस स्पीड से Depolarization होती है लार्ज नर्व फाइबर्स में और उसका रीजन है nodes of Ranvier. Nodes of Ranvier में Depolarization होती है और फिर सराउंडिंग फ्लूइड से Depolarization जाती है नेक्स्ट नोड ऑफ रनवीर पर, ठीक है। अच्छा जी, ये जो हेडिंग है दी एक्साइटेशन द प्रोसेस, अब ये वही बातें रिपीट होंगी जो हम पूरी वीडियो में बारह दफ़ा कर चुके हैं, बहरहाल इसको एक दफ़ा दोबारा पढ़ते हैं। Now basically any factor that causes sodium ion to begin to diffuse inward through the membrane in sufficient number can set off automatic regenerative opening of the sodium. आपको पता है कि अगर ये बात मैंने बताई कई दफ़ा कि एक सेल है उसमें सोडियम चैनल है, जब इसमें से सोडियम आना अंदर स्टार्ट होगा और वो थ्रेशोल्ड तक मामला पहुंच जाएगा तो बहुत सारे सोडियम चैनल खुल जाएंगे और तेज़ी से सोडियम अंदर आएगा। अब बात यह है कि रेस्टिंग मेम्ब्रेन में जब ये सेल मज़े से रेस्ट कर रहा था तो ऐसा क्या है जो सोडियम चैनल को ओपन करवाए ताकि सोडियम एंटर होना शुरू हो? वो चीज़ है कि eliciting the action potential. और मैंने आपको बताया कि वो तीन चीजें हैं। Number one, it can be mechanical, number two, it can be chemical, and number three, it can be electrical, ठीक है। Now the automatic regenerating opening of the can result from either mechanical disturbance or it can happen because of electrical disturbance or it can happen because of uh, chemical effects, ठीक है, केमिकल डिस्टर्बेंस। तो ये तीन चीजें मैं आपको बार बार बता रहा हूं। These can be the stimuli, और ये जो स्टिमुलाई हैं बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में ये स्टिमुलाई प्रैक्टिस होते हैं। फॉर एग्जांपल मैकेनिकल प्रेशर की एग्जांपल है कि आप अपनी स्किन को जरा पिंच करें, जैसे स्किन को पिंच करेंगे नर्व एंडिंग्स जो है वो डीपोलराइज होंगी और आपको पेन फील होगा। केमिकल न्यूरोट्रांसमीटर्स जो हैं न्यूरॉन टू न्यूरॉन या न्यूरॉन टू मसल, यानी कि ये एक अगर मसल है और यहाँ पे न्यूरॉन की नर्व एंडिंग है और वो एसिटाइल कोलिन रिलीज कर रही है, तो ये एसिटाइल कोलिन सोडियम चैनल्स को ओपन करवाएगा, जिसकी वजह से पूरा Action Potential जनरेट होगा, ठीक है ना। तो ये आपको पता होना चाहिए। इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस, आपका हार्ट है, साइनोएट्रियल नोड, साइनोएट्रियल नोड से इलेक्ट्रिकल करंट जनरेट होता है और वो कार्डियोमायोसाइट्स को डीपोलराइज करता है। So these are basically the three stimuli which causes initiation of action potential, ठीक है, राइट। Action Potential डायरेक्ट नहीं आता, उसके लिए थ्रेशोल्ड रीच होना ज़रूरी है। ये बात बार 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 की है। थ्रेशोल्ड का मतलब ये है कि अगर ये सेल है, इसका minus seventy milli volt resting membrane potential है और यहाँ पे एक स्टिमुलस आएगा, सोडियम चैनल ओपन होगा, सोडियम अंदर आएगा और ये पोटेंशियल जो है ये से फॉर एग्जांपल माइनस फिफ्टी फाइव तक पहुंचेगा, यहाँ तक पहुंचेगा तब बाकी के सोडियम चैनल्स ओपन होंगे। लेकिन अगर ये यहाँ तक पहुंचेगा ही नहीं, से फॉर एग्जांपल ये यहाँ से निकल के माइनस सिक्सटी एट तक जाएगा या माइनस सिक्सटी फाइव तक, तब भाई मसला है। तब मसला ये है कि थोड़ा बहुत तो करंट का डिफरेंस आएगा, यानी सोडियम अभी भी अंदर एंटर हो रहा है, सोडियम एंटर हो रहा है, यहाँ पे पॉजिटिविटी बढ़ रही है, लेकिन इतनी नहीं बढ़ रही कि Action Potential स्टार्ट हो। Action potential will not be started, okay, so that's an important point. So ऐसे पोटेंशियल्स को हम कहते हैं acute local potential. Local potential वो पोटेंशियल्स होते हैं जो थ्रेशोल्ड तक नहीं पहुंचते। चूंकि थ्रेशोल्ड तक नहीं पहुंचते तो full fledge action potential initiate नहीं होता। They are very weak potential.
They are due to weak stimuli and they are called acute local potential या सब थ्रेशोल्ड पोटेंशियल। चूंकि थ्रेशोल्ड तक नहीं पहुंचते तो सब थ्रेशोल्ड पोटेंशियल, ठीक है। तो ये टर्म आपको पता होनी चाहिए कि this can also happen. Now there is a terminology which is called refractory period. A new action potential cannot occur in an excitable fiber as long as the membrane is still depolarized. देखो depolarize जब हो रही है, एक Depolarization के दौरान when the membrane is still going through depolarization, नया स्टिमुलस कितना भी स्ट्रांग हो दोबारा ये चैनल्स ओपन नहीं होते, ठीक है। So the reason for this restriction is shortly after the action potential is initiated, the sodium channels become inactivated and no amount of excitatory signal applied to the channel will open them. So once they are closed, they are closed. So अगर ये डायग्राम में आपको जो हमने स्टार्ट में डायग्राम डिस्कस की थी um, उसको एक दफा दोबारा देखते हैं। Let us look at this diagram for example. So this particular diagram tells you कि जब Action Potential स्टार्ट होता है तो ये सोडियम चैनल ओपन होता है और once the sodium channels uh, because of their opening बहुत सारा सोडियम सेल के अंदर आ जाता है and the membrane potential reaches to plus 35 for example, these channels are closed. Once they are closed, no power in this world can open them. इसको नहीं खोल सकते दोबारा। उसका रीजन ये है क्योंकि अब इसके क्लोजर के दौरान पोटेशियम चैनल्स ओपन हुए हैं ताकि पोटेशियम सेल से बाहर निकले और सेल अपनी RMP यानी RestingMembranePotential की तरफ दोबारा आए। So this particular stage is the reason कि अब यहां पे कितना भी स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस आए ये चैनल ओपन नहीं होगा। इस पीरियड को हम कहते हैं रिफ्रैक्टरी पीरियड। तो Physiology में रिफ्रैक्टरी पीरियड का मतलब ये होता है कि during a depolarization phase nothing can reopen the sodium channels. Okay, so when the membrane is still depolarized, uh, new action potential cannot be generated. Uh, this is called a refractory period. Okay, now the period during which a second action potential cannot be elicited, even if a very strong stimulus is there, it is called absolute refractory period. यानी बिल्कुल नहीं खुलेंगे. This period for large myelinated fiber is um, you know 2500th of a second. Therefore, one can readily calculate that such fiber can transmit maximum number of 2500 impulses per second. So that's a simple mathematics. But the point is that during absolute refractory period, uh, a new action potential cannot be generated. Okay, now that's an important point here about the local anesthetics. In contrast to the factors that increase the nerve excitability, membrane stabilizing factors can decrease the excitability. For example, a high extracellular fluid calcium ion concentration decrease the membrane permeability to sodium.
थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि जो सेल में सोडियम का वोल्टेज गेटेड चैनल है, कैल्शियम इस पर बाइंड करता है और इसको स्टेबलाइज करता है। अगर बहुत सारा कैल्शियम होगा तो इसको बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज कर देगा, और जब सोडियम चैनल बहुत ज़्यादा स्टेबलाइज हो जाएगा तो Action Potential स्लो हो जाएंगे। इसीलिए the calcium ion is also called the stabilizer. Okay, now amongst the most important stabilizers are many substances that are used clinically as local anesthetics include the procaine and the tetracaine. Okay, most of these agents act directly on the activation gate of the sodium channel, making it much more difficult to the, for these gates to open. जब ये सोडियम चैनल पर ये प्रोकेन और ये चीज़ें अटैच हो जाती हैं तो इसको स्टेबलाइज कर देती हैं, जिसकी वजह से Action Potential जनरेट नहीं होता। Action Potential जनरेट नहीं होता तो पेन फील नहीं होता। That's the mechanism of action of local anesthetics. So when you apply local anesthetics, uh, कौन से चैनल्स को ये डीएक्टिवेट या स्लो कर रही हैं, स्लो डाउन कर रही हैं? They are slowing down और they are stabilizing sodium voltage gated channels. Okay, so this is all about this chapter. Very very important chapter of physiology. In videos को, इस चैप्टर की चार पांच जो वीडियोस हैं, तीन चार वीडियोस, उनको बार बार देखिए जब तक ये चैप्टर आपको समझ में ना आ जाए। अपना ख्याल रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। Take care of yourself.